दोसो ठंड में अगर आपको नहाना है या किचिन का कोई काम करना है तो गीजर का होना बहुत जरूरी है और अगर आपके घर में ओल्डी गीजर लगा है और आप उससे परिशान है उसको चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आप एक नया गीजर पहली बार लगव होगा अगर नहीं देखा तो यहाँ आई बटन पर लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो सबसे पहले शायद वही वीडियो मिलेगा आपको आप देख सकते हैं उस वीडियो में आपको बताया था कि गैस ज्यादा बैस्ट होते हैं ऐसा इसलिए मैंने बोला था क्योंकि गैस गिजर में आपको इंस्टेंट गरम पानी मिलता है जितनी जरूरत आप उतना पानी गरम कीजिए यानि कि उतनी ही आपकी गैस वेस्ट होगी एक्स्टा पानी आपको गरम नहीं करना पड़ेगा जबक आपको यूजर में पूरे टैंक में भरा पानी गरम होता है जितना आपको यूज करना है वो आपने यूज कर लिया बाकी का वेस्ट हो गया फिर ठंडा हो गया और टैंक कभी कभी लीग भी हो जाते हैं तो इस वज़े से मोस्टली गैस गिजर ही ज्यादा प्रिफर किये यह फिर इंस जीजों को देखते हुए अब मार्केट में गास गीजर के पिक्षा एलेक्रिक इि इलेक्रिक जार भी लगवा सकते हैं आपको गई-इलेक्रिक इंसट्री जार लगवाने की कोई ज़बत देए अब कोशन यह उड़ता है कि अगर आप इससे इलेक्रिक इलेक में तो अच्छे हैं ही साथ ही आपको अच्छी खासी वारंटी भी मिलने वाली है जिससे गीजर लगवाने के बाद आपको परेशान नहीं होना पड़े क्योंकि गीजर एक ऐसी चीज़ जो 6 मेने यूज होती है 6 मेने से भी कम यूज होती है बाकि पूरे टाइम पे वो बिना किसी काम के बिना यूज के पड़ा रहता है तो खराब हो सकता है तो अगर आपको अच्छी खासी वारंटी मिलेगी तो आपको इसकी टेंशन नहीं होगी कि उसको बरबर सही करवाना है तो दोस्तों वीडियो पूरा देखते रहेगा ध्यान से देखते रहेगा ताकि आप अपना बेस्ट इंस्टेंट इलेक्ट्री गीजर चुन पाएं मैं हूँ अमित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ओनलाइन जगार तो आज इस वीडियो में आपको जो भी इंस्टेंट गीजर बताने वाला हूँ वो मैंने फ्यूचर को ध्यान में रखके सजेस्ट किये हैं आपको क्योंकि एक बार लगवा लिया तो फिर आपको फ्यूचर में किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होने चाहिए तो जो पहला इंस्टेंट गीजर में आपको बताने वाला हूँ यह आता है क्रॉम्टन जैसी कमपनी की तरफ से इसका नाम है क्रॉम्टन ग्रेशी यह एक फाइव लिटर का इंस्टेंट गीजर है इंस्टेंट गीजर में लिटर का मतलब यह होता है कि एक लिटर में आपको उतने लिटर गरम पानी मिलने वाला है तो इसमें एक मिनेट में आपको पांच लिटर गरम पानी मिल जाएगा इंस्टेंट गरम हो जाएगा लुक वाइज अगर इस गिजर की बात करें तो यह काफी स्टालिस्ट दिखता है अगर आप इसको अपने बात्रूम में लगवाएंगे तो यह एक देखने वाली चीज होगी जा दोस्तो ब्लैक किलर में यह आपको मिल जाएगा और इसकी कीमत की बात करूँ उसके पहले में आपको बता दू कि यह आपको पूरे पांच साल की वारेंटी के साथ मिलने वाला है और यह आपको 3900 के आसपास मिल जाएगा 4000 से कम की कीमत में इसका एक और वेरियंट अवेलबल है अगर आपका यूजस कम है आपको कम पानी चाहिए तो आप 3 लिटर वाला वर्जन ले सकते है इसका जो गरे कलर में मिल जाएगा और इसकी कीमत जो है वो है 2600 रुपए तो 2600 रुपए में आपको इतने सस्थे प्राइस में आपको एक 3 लिटर का इंस्टेंट गीजर मिल जाता है पूरे 5 साल की वारेंटी के साथ सेफटी सेरी लिटर सारी फीचरस में मौझूद है और बाकी की टीटेल्स अगर आपको इसके बारे में जाननी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक दिए मैंने सारे ही गीजर्स के आप वहाँ पर क्लिक करिए आज का करेंट प्राइस और बाकी के टी करने वाला है यह वाइट कलर के कॉंबिनेशन में आपको मिल जाएगा और यह आपको पूरे दो साल की वारंटी के साथ मिलेगा इंस्टेंट घीजर जो है इन्हें इंस्टॉल करना बहुत आसान होता है फिल्कुल गैस घीजर जैसे ही आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं तो यह दोनों ही गीजर आपको वारंटी के मामले में काफी पॉफ्ट मिलने वाले हैं मैं ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में नहीं जा रहा हूं क्योंकि यह जानिमानी कंपनी के तरफ से आते हैं बाकिकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन के लिक में मिली जाएगी और आ नेक्स्ट गीजर हमारी लिस्ट में हैं वो आता है एक और जानिमानी कंपनी बजाज की तरफ से और यह है बजाज स्प्लेंडोरा यह भी एक तीन लिटर का इंस्टेंट वाटर गीजर है और इसको आप ले सकते हैं दो हजार साथ सो रुपए मैंने की 2700 रुपए की छोट पानी की तब तक आप वो जो दूसरे वाले गीजर साते एलेक्टिक वाले टेंक वाले उनकी तरफ ना जाएं यह काफी अच्छी होते हैं कम यूज करना है तो आपकी इलेक्टिसिटी की काफी बचत भी करेंगे अगर बात करें बजाज के स्प्लेंडोरा की तो इसमें और बढ़ा देंगे इनकी बाहरी बाडी मुस्टली प्लास्टिक की होती है और अंदर आपको स्टील के टैंक्स मिलने वाले हैं टैंक्स के जो भी इसका अंदर का सिस्टम होता है पाइप्स वगेरा हों मिलने वाले और इसमें भी आपको जो अंदर एलिमेंट मिलेगा वो अच्छी खासी warranty मिल रही है तो आपको बार-बार इनको repair कराने की भी जरूवत नहीं पढ़ने वाली फिर भी इस वीडियो को देखने के बाद आगर आपके मन में कोई question आ रहा है तो मुझसे comment करके पूछ लिए मैं आपके सारी queries को solve करने की पूरी पूरी कोशिस करूँगा और अगर गीजर के बारे में आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए तो मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बोला था कि जो online जुकार का पिछला वाला वीडियो है ना इसको आपमें लगबाग दो लाग के असपास views दिये हैं उसको जरूर देखेगा उसको देखने के बाद आपके सारे doubts गीजर को ले करके clear हो जाएगे तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा अपने friends और especially family के साथ share करेगा ताकि उनकी गीजर के problem भी solve हो जाए और लाइन दोगार पे पहली बा स्वस्त रहे स्वस्त रहे और अपना ख्याल रखिए